हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग आधुनिक भारत में प्रेस के विकास के बारे में स्टडी करेंगे। भारत का पहला समाचार पत्र था Bengal Gazette. Wellesley, Hastings, John Adams और डलहौजी में से सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी वेलेजली ने। 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द किया गया था लॉर्ड रिपन ने। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का प्रवर्तन किया लॉर्ड लिटल ने। वह गवर्नर जनरल जिसके समय भारतीय भाषा प्रेस अधिनियम समाप्त किया गया था, वे थे लॉर्ड रिपन। पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला प्रथम भारतीय था बाल गंगाधर तिलक। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार शुरू किया गया था तारकनाथ दास ने। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित करते थे राजा रोम, राजा राम मोहन रॉय। 1880 के दशक में इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन होता था कलकत्ता से। गद्दर पत्र पर का प्रथम अंक प्रकाशित हुआ उर्दू भाषा में। गद्दर पार्टी का पत्र गद्दर था एक साप्ताहिक पत्र। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की शिशिर कुमार घोष ने। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से जो समाचार पत्र आरंभ किया था वह था केसरी। क्रांतिकारी काल की लोकप्रिय पत्रिकाएं जो अनेक कारणों से कांग्रेस की आलोचना करती थी वे थी बंगवासी, काल तथा केसरी। वह समाचार पत्र जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के काल में क्रांतिकारी आतंकवाद की वकालत की थी वो थे संध्या, युगांतर तथा काल। सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। New India Leader, New India Leader, Young India तथा फ्री प्रेस जनरल अखबारों में से मुख्यतः उम्मीदवारों की नीति का प्रचारक था लीडर। द इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था उर्दू भाषा में। इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे मनसुख लाल नज़र। एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किया था होम रूल पार्टी ने। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था हिंदू पैट्रियट। नील, नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाला हिंदू पैट्रियट के संपादक थे हरीश चंद्र मुखर्जी। अंग्रेजी साप्ताहिक वंदे मातरम के साथ अपने को संबंध किया अरविंद घोष ने। इंडियन नेशन, पंजाब केसरी, प्रभाकर तथा डॉन में से जिस अखबार का प्रकाशन पटना में होता था वह था इंडियन नेशन। स्वदेश वाहिनी के संपादक थे के रामकृष्ण पिल्लै। अंग्रेजी पत्र इन डिफेंडेंट इंडिपेंडेंट जुड़ा था मोतीलाल नेहरू से। अब हम लोग समाचार पत्रों और भाषा के बारे में पढ़ेंगे।
भारत मित्र समाचार पत्र जो है हिंदी में लिखा जाता था। राष्ट्रमत मराठी में, प्रजामित्र गुजराती में, नायक बंगाली में, दैनिक पत्र, दैनिक आज। शिव दैनिक आज लिखा जाता है शिव प्रसाद गुप्त और द लीडर मदन मोहन मालवीय द्वारा लिखा गया था। द नेशनल हेराल्ड जो है जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखा गया था। द पॉइनियर जो है जॉर्ज एलन के द्वारा लिखा गया था। कानपुर में प्रकाशित जिस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजौलिया आंदोलन को समूचे चर्चा, भारत में चर्चा का विषय बना दिया था, वह था प्रताप। हरिजन का प्रारंभ करता थे महात्मा गांधी। गांधी जी द्वारा शुरू किए गए साप्ताहिक पत्र हरिजन का प्रथम अंक 11 फरवरी 1933 को प्रकाशित किया गया था पूना में, वर्तमान पुणे। जब पहले उसको पूना कहते थे, पुणे कहते हैं इसको। मराठी पक्षिक बहिष्कृत भारत आरंभ किया था बी आर अंबेडकर ने। Al Hilal comrade the Indian sociologist तथा जमींदार में से वह जनरल जो अबुल कलाम आज़ाद द्वारा प्रकाशित है, अल हिलाल है। वर्ष 1920 में लाहौर से लाजपत राय द्वारा जिस उर्दू समाचार पत्र को प्रारंभ किया गया था, वह है वंदे मातरम। अब हम लोग समाचार पत्र और संपादकों के बारे में पढ़ेंगे। हिंदू समाचार पत्र जो है, वो उसके संपादक थे जी सुब्रमण्यम अय्यर, सुधारक के थे जी के गोखले, वॉइस ऑफ़ इंडिया के थे दादा भाई नौरोजी, बंगाली के थे S N Banerjee, Bombay Chronicle के थे फिरोज शाह मेहता, कॉमनवील के थे एनी बेसेंट, लीडर के थे मदन मोहन मालवीय, सर्च लाइट के थे सच्चिदानंद सिन्हा, इंडिपेंडेंट के थे मोतीलाल नेहरू, जस्टिस के थे टी एम नायर जी। अब हम लोग सुमेलन करेंगे। अबुल कलाम आज़ाद ने जो है अल हिलाल लिखी थी, फिरोज शाह मेहता ने बॉम्बे क्रॉनिकल, एनी बेसेंट ने न्यू इंडिया, महात्मा गांधी ने यंग इंडिया, लोकमान्य तिलक ने केसरी। कौमी आवाज़ पत्र का आरंभ किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने और नवजीवन लिखी थी एम के गांधी ने, स्वराज लिखी थी टी प्रकाशम ने, प्रभात लिखी थी एन सी केलकर ने और कौमी आवाज़ लिखी थी जवाहरलाल नेहरू जी ने। महात्मा गांधी जी ने लिखा था यंग इंडिया, बाल गंगाधर तिलक ने केसरी, एनी बेसेंट ने कॉमन व्हील, बी आर अंबेडकर ने मूक नायक, एनी बेसेंट ने न्यू इंडिया और दादा भाई नौरोजी ने रास्त गुफ्तार लिखी थी।
एनी बेसेंट द्वारा निकाले जाने वाले दो अखबार थे, एक तो था कॉमनवेल और दूसरा था न्यू इंडिया। विपिन चंद्रपाल ने जो है न्यू इंडिया और अरविंद घोष ने वंदे मातरम, ब्रह्म, ब्रह्मा बांधव उपाध्याय जी ने संध्या, मोहम्मद अली ने कॉमरेड और एम ए डोनगे ने द सोशलिस्ट, मुजफ्फर अहमद ने नवयुग, गुलाम हुसैन ने इंकलाब और एम सिंगरवेलु ने लेबर किसान गजट जो है पुस्तक लिखी थी। Thank you.